आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे बिहार का फर्स्ट expressway यानी कि Aurangabad Jaynagar Expressway के बारे में। ये expressway Aurangabad से स्टार्ट होकर गया, नालंदा, पटना और Darbhanga होते हुए Jaynagar तक बनाया जाएगा। इस expressway से जीटी रोड, गया एयरपोर्ट और Darbhanga Airport के अलावे झारखंड बॉर्डर से नेपाल बॉर्डर तक हाई स्पीड कनेक्टिविटी हो जाएगी। भारतमाला परियोजना के अंतर्गत इस expressway का कंस्ट्रक्शन एनएचएआई के द्वारा किया जाएगा। इस वीडियो में हम लोग इस expressway के बारे में डिटेल्स में जानेंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। कुछ टाइम पहले मैंने इस वीडियो में बताया था कि बिहार में अभी तक एक भी expressway नहीं बना है और ना ही बिहार गवर्नमेंट कोई भी expressway बनाने के बारे में प्लान कर रही है। इस पर आप लोगों का अलग अलग कमेंट आया था। कुछ लोगों ने इसके लिए बिहार गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज़ किया था, जबकि कुछ लोगों का कहना था कि बिहार को expressway की ज़रूरत ही नहीं है। मुझे ये बताइए कि expressway की ज़रूरत क्यों नहीं है? expressway के बनने से दो शहरों के बीच का ट्रेवल टाइम कम हो जाता है, जिससे डेवलपमेंट की अपॉर्चुनिटी मिलती है। साथ ही कुछ लोगों का यह भी कहना था कि expressway बनाने में स्टेट गवर्नमेंट का कोई रोल ही नहीं है, expressway तो एनएचएआई बनाती है। ठीक है, एनएचएआई बनाती है, लेकिन जमीन अधिग्रहण तो स्टेट गवर्नमेंट करती है। और patna expressway, जिसके बारे में इस वीडियो में हमने डिस्कस किया था, जमीन अधिग्रहण के कारण ही होल्ड हो गया। खैर, उन बातों को छोड़िए, ये बातें अब पुरानी हो गई है। यहाँ पर एक गुड न्यूज़ है, बिहार का पहला expressway बनाने का प्रोसेस स्टार्ट हो गया है। बिहार का पहला expressway Aurangabad के पास मदनपुर से स्टार्ट होकर मधुबनी जिले के Jaynagar तक बनेगा। इस expressway को बिहार का नॉर्थ साउथ कॉरिडोर कहा जाएगा, क्योंकि ये expressway झारखंड के बॉर्डर के पास Aurangabad के मदनपुर से स्टार्ट होकर नेपाल बॉर्डर के पास Jaynagar में एंड होगी। ये expressway फोर लेन का होगा और इसकी टोटल लेंथ लगभग 271 किलोमीटर होगा और इस expressway का 80 परसेंट से ज़्यादा हिस्सा ग्रीनफील्ड होगा। ग्रीनफील्ड यानी कि नया रोड बनाया जाएगा। ये expressway मदनपुर के पास फोर लेन हाईवे से स्टार्ट होकर गया एयरपोर्ट के बगल से क्रॉस करेगी। गया में एयरपोर्ट के साथ जीटी रोड से भी इस expressway को कनेक्ट किया जाएगा। गया के बाद Jehanabad और नालंदा डिस्ट्रिक्ट को क्रॉस करते हुए पटना डिस्ट्रिक्ट में कच्ची दरगाह के पास एन एच थर्टी वन से आकर मिलेगी। कच्ची दरगाह से ही इस expressway को राजधानी पटना से कनेक्ट किया जाएगा। कच्ची दरगाह बिदुपुर पुल के बाद महुआ शहर के पूरब से क्रॉस करते हुए ताजपुर, फिर Samastipur डिस्ट्रिक्ट के बाद Darbhanga Airport को भी इस expressway से कनेक्ट किया जाएगा। Darbhanga Airport के बाद Jaynagar में ये expressway एंड हो जाएगी। यानी कि इस expressway से झारखंड बॉर्डर से नेपाल बॉर्डर तक हाई स्पीड कनेक्टिविटी हो जाएगी। साथ ही राजधानी पटना, गया एयरपोर्ट और Darbhanga Airport भी इस expressway से कनेक्ट हो जाएगा। भारतमाला परियोजना के अंतर्गत इस expressway का निर्माण किया जाएगा। एनएचएआई इस expressway का कंस्ट्रक्शन करेगी और बिहार सरकार को जमीन अधिग्रहण करके एनएचएआई को सौंपना होगा। ये expressway bihar का पहला expressway है, तो बिहार को काफ़ी सारी उम्मीदें हैं इस expressway से। इस expressway के बनने से नेपाल को भी काफ़ी फायदा होगा, क्योंकि बिहार से नेपाल तक इस expressway से कनेक्टिविटी हो जाएगी। इस expressway के बनने से Darbhanga Airport का इम्पोर्टेंस और ज़्यादा हो जाएगा, क्योंकि Darbhanga Airport पहले ही ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर से कनेक्टेड है, यानी कि नॉर्थ बिहार के ज़्यादातर डिस्ट्रिक्ट्स ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर के कारण Darbhanga Airport से कनेक्टेड हैं, जबकि इस expressway के बनने के बाद और ज़्यादा डिस्ट्रिक्ट्स जैसे Samastipur और Vaishali भी Darbhanga Airport से डायरेक्टली कनेक्टेड हो जाएगा। Aurangabad से Jaynagar Expressway का नोटिफिकेशन एनएचएआई के द्वारा अगले महीने जारी किया जाएगा। एनएचएआई के नोटिफिकेशन के बाद इस expressway के लिए जमीन अधिग्रहण का काम स्टार्ट होगा और अगले चार साल में इस expressway को कंप्लीट करने का टारगेट है। इस expressway के लिए गंगा नदी में कोई भी पुल बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि कच्ची दरगाह और बिदुपुर के बीच बन रहे सिक्स लेन के पुल से ही ये expressway गंगा नदी को क्रॉस करेगी। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर कुछ और जानना चाहते हैं तो कमेंट करके बताइए। इस वीडियो को दूसरों के साथ भी शेयर कीजिए और हमारा वीडियो हमेशा देखते रहने के लिए आप इस चैनल papa construction को सब्सक्राइब कीजिए।